हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, इस समय जो है हमारे गार्डन में बहुत सारे फूल खिले हुए हैं और ये सितंबर महीने का जो है आखिरी दौर चल रहा है और जो भी फूल खिले हुए हैं बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। हालांकि बारिश का इस समय अंत हो चुका है और सर्दियां धीरे-धीरे अब आगे आने वाली है। तो चलिए दोस्तों, आज जो जो फूल हमारे बागान में खिले हुए हैं इस मौसम में, आज उसका ओवरव्यू आपको देते हैं और साथ ही उसके थोड़े-थोड़े केयर के बारे में भी आपको बताते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले दिखाते हैं आपको बालसम के इन फूलों को। दोस्तों, बालसम के फूल बहुत सारे कलर के होते हैं। इसमें आपको रेड मिल जाएंगे और गुलाबी मिल जाएंगे, इसके अलावा ब्लू, पर्पल, इस तरह के बहुत सारे कलर में आते हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं। पूरे बरसात के सीज़न में ये फूल जो है खिलते रहते हैं और एक के बाद एक जो है नए-नए फूल इनके कलियों से आते रहते हैं। ये फूल रोज़ाना झड़ते भी हैं और रोज़ाना खिलते भी हैं। इन फूलों को आप पूजा के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, बालसम का जो लगाने का समय होता है वो मार्च के बाद से होता है, यानी कि अप्रैल, मई, जून, इन महीनों में आप इनको लगा सकते हैं और उसके बाद जो है ये जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में भी फ्लावरिंग करता रहता है। इन फूलों को अब तो इस समय लगाने का समय चला गया है, लेकिन अगर कहीं पर इनके पुराने पौधे आपको दिखाई देते हैं तो उनमें जो बीज होते हैं जो सूख चुके होते हैं, तो उन बीजों को आप कलेक्ट करके रख सकते हैं और नेक्स्ट ईयर उन्हीं बीजों से इन फूलों को लगा सकते हैं। दोस्तों, बालसम की मिट्टी बनाने के लिए आप 20% रेता और इसके अलावा 30% जो वर्मी कंपोस्ट है उसका यूज़ करें और बाकी का 50% आप नॉर्मल जो सॉइल है उसका यूज़ कर सकते हैं। पहले इनके बीजों से इनके पौधों को तैयार कर ले और बाद में जो है इन पौधों को आप एक-एक करके अलग-अलग टब में लगा सकते हैं। इन फूलों को 8 से लेकर के 12 इंच तक के टब में लगा सकते हैं और इनके मिट्टी में जो है पानी जमना नहीं चाहिए। अगर पानी जमता है तो जो जड़ें हैं वो सड़ने का चांस रहता है। साथ ही आप इनमें फंगिसाइड का बीच-बीच में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अगला जो ये पौधा देख रहे हैं ये है बेगम बहार। बेगम बहार एक परमानेंट पौधा है, ये नर्सरी में आपको कभी भी मिल सकता है और इस समय तो ख़ास तौर से इसमें ब्लूमिंग होती रहती है।
ये गर्मियों के शुरुआत से ही ब्लूमिंग करते रहती हैं, बारिश में भी ब्लूमिंग होती है और बारिश के बाद में भी ब्लूमिंग करते रहती हैं। केवल जब सर्दियों में बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है तो ऐसे समय में ही कुछ समय के लिए इनका ब्लूमिंग जो है बंद होती है। दोस्तों, हमेशा ब्लूमिंग करने के लिए इसके मिट्टी में आप जो है केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र या जो भी फल फ्रूट और सब्जियों के छिलके हैं उनका लिक्विड फर्टिलाइज़र बीच-बीच में देते रहें। साथ ही सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप इस समय जबकि धीरे-धीरे मौसम थोड़ा सा ठंडा होने लगा है तो आप दे सकते हैं। साल में एक बार पौधे को रिपोर्टिंग करेंगे और मिट्टी में जो नई खाद वगैरह है जैसे गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या किचन कंपोस्ट उसको मिला करके देंगे तो काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग फिर ये पौधा करता रहेगा। इसको महीने में एक बार फंगिसाइड अगर आप यूज़ करेंगे तो पौधे की स्थिति काफ़ी अच्छी रहती है। इस पौधे को जब आप नर्सरी से लाए तो उस समय 6 से 8 इंच के पॉट में ही शुरुआत में रखें और एक साल के बाद फिर 10 इंच के पॉट में कर दे। दोस्तों, अगला जो फूल है जो हमारे गार्डन में खिला हुआ है वो है टिकोमा का। ये टिकोमा की मिनिएचर वैरायटी है और गमले में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है। जो टिकोमा की बड़ी वैरायटी होती है वो बेलदार होती है और गौरी चौरी में भी इसी तरीके से फूल आते हैं, लेकिन उसके फूल जो है थोड़े से बड़े होते हैं। पत्ते भी बिल्कुल गौरी चौरी या गौरी चौरी टिकोमा की तरह ही है, लेकिन ये जो है साइज़ में बस छोटे होते हैं, फूल का आकार भी थोड़ा सा छोटा होता है, लेकिन जो ब्लूमिंग है वो हैवी रहती है। इसमें आपको ऑरेंज कलर के कई तरह के शेड मिल जाएंगे और येलो कलर में भी आपको ये फूल दिखाई दे जाएंगे। वेरीगेटेड फूल भी होते हैं जिसमें दो कलर मिले हुए होते हैं। इसको आप 8 से लेकर के 12 इंच और 16 इंच तक के पॉट में लगा सकते हैं और चाहे तो मेरी तरह थर्माकोल की पेटी में भी लगा सकते हैं। दोस्तों, ये भी परमानेंट रहने वाला पौधा है और हमेशा ही लगभग लगभग पूरे गर्मियों के सीज़न में, बरसात के सीज़न में और उसके बाद भी फूल बने हुए रहते हैं। इस समय September अक्टूबर का महीना चल रहा है तो ऐसे में भी ये बहुत अच्छी ब्लूमिंग करता है। केवल जो दिसंबर और जनवरी जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो ऐसे समय में इसकी ब्लूमिंग नहीं होती है और उसके बाद फिर से जो है पौधा अच्छे से ब्लूमिंग करने लगता है। दोस्तों, इस पौधे को लगाना बहुत ही आसान है। आप लगभग 30 से 40% गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट का यूज़ मिट्टी में कर सकते हैं और 10% रेता का यूज़ कर सकते हैं।
और इस पौधे को लगा सकते हैं। छोटे पौधे को छोटे पॉट में ही शुरुआत में लगाएं और हर साल जो है एक बार रिपोर्टिंग करें। अगर ज़मीन में लगा रहे हैं या एक साथ मेरे जैसे बड़े पॉट में लगा रहे हैं तो फिर रिपोर्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बस किनारे किनारे से कुछ मिट्टी को हर साल अलग कर दे और उसमें नई मिट्टी खाद के साथ डालें। लगातार ब्लूमिंग पाने के लिए जो पोटेशियम युक्त खाद है उसका प्रयोग करें और अगर आप घरेलू खाद का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो केले के छिलके पोटेशियम से भरा हुआ होता है। इसके अलावा जो लकड़ी की राख है उसमें भी काफ़ी मात्रा में पोटेशियम होती है, तो इसका यूज़ भी आप मिट्टी में कर सकते हैं। साथ ही अगर आप बाज़ार का यूज़ करना चाहते हैं तो बाज़ार में रेड पोटाश भी आता है, ब्लैक पोटाश भी आता है, इसके अलावा कई तरीके के ऑर्गेनिक पोटाश आते हैं, तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लिमिटेड मात्रा में उसका यूज़ करना ही ठीक रहता है। दोस्तों ये जो टेकोमा का पौधा है ये दो साल से ज़्यादा हो चुका है। शुरू में मैंने इसको पॉट में ही लगाया था और 10 इंच के पॉट में लगाया था। उसके बाद इसको फिर 12 इंच के पॉट में किया और उसमें भी काफ़ी दिन तक रहा और ज़्यादा दिन नहीं हुए, बस इसी जून में ही मैंने इसको इस पेटी के अंदर कर दिया और करने के बाद किनारे किनारे से इसमें गोबर की पुरानी खाद का मैंने प्रयोग किया और बस अब इसी में ही ये परमानेंट तरीके से लगे रहेंगे। आप भी इस तरीके से बड़े पॉट में कर सकते हैं, लेकिन बड़े पॉट में आप एकदम से शुरुआत में कभी भी ना करें, इससे पौधा खराब होने का चांस रहता है। बीच बीच में इनके जो सूखे फूल हैं उनको आप हटाते रहें। दोस्तों अगला जो फूल है वो है नाग चंपा का और नाग चंपा के दो पौधे हैं। एक तो ये बड़ा वाला है जिसमें कि वाइट कलर के फूल हमें दिखाई देते हैं और आमतौर से हर नर्सरी में यही पौधा हमें मिलता है। बीच में थोड़ा सा जो पीलापन है वो भी इसके अंदर होता है और देखने में काफ़ी खूबसूरत होते हैं, बहुत अच्छी ब्लूमिंग ये करते हैं। बारिश के सीज़न में लगातार इसमें ब्लूमिंग होती रहती है, गर्मियों में ब्लूमिंग इनकी स्टार्टिंग होती है और जब तक कि बहुत ज़्यादा सर्दी ना पड़े तब तक इसमें ब्लूमिंग होती रहती है। इसके कटिंग से भी इसको आसानी से लगाया जा सकता है। ये जो है चंपा की ही वैरायटी में आती है, लेकिन इसका नाम जो है नाग चंपा है। दोस्तों यहाँ पर जो है ये आप जो पौधा देख रहे हैं ये नाग चंपा की दूसरी वैरायटी है। इसमें हल्का सा गुलाबीपन पेटल्स में होता है और जो इसके कली होती है वो पूरी तरह से गुलाबी रंग की ही आती है। ये भी देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है और यहाँ पर दोनों ही पौधे को मैंने एक साथ लगा दिया है।
कली भी देख सकते हैं यहाँ पर आया हुआ है इसी नए पौधे में जो आपने ये हल्का गुलाबी कलर का देखा वो। तो ये जो गुलाबी कलर का नाग चंपा है इसको लगाए हुए मुझे केवल तीन महीने हुए हैं और जो ये बड़ा वाला है, ये वाला जो वाइट कलर का है, इसको लगाए हुए मुझे दो साल हो चुके हैं। लेकिन थर्माकोल की पेटी में मैंने अभी तीन चार महीने पहले ही किया है। तो इस तरह से इस पौधे को भी आप अपने घर में लगा सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी इस समय बहुत सारे फूल हमारे गार्डन में खिल रहे हैं। अगर सभी को दिखाने जाऊंगा तो वीडियो आधे घंटे से भी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो आज के एपिसोड को यही ख़त्म करते हैं और कल जो है आगे के जो फूल हैं उनको मैं दिखाऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए विदा और देखते रहिए Hamari Bagiya. नमस्कार।